बिहार में सिख्षकों के लिए या उन छात्रों के लिए अब मुश्किल खड़े होने वाली है या यूँ कहें तो B8 कॉलेज चलाने वाले उन लोगों के लिए मुश्किले बढ़ने वाली है बिहार सरकार ने कई कॉलेजों की माननेता रद कर दी है नमांकन पर भी रोक लगा दी है बिहार में लगतार सिक्षा मसले को लेकर विपक्ष के निशाने पर लोग रहते हैं अब ऐसी करम में बिहार में 26-28 कॉलेज पर गाज गिरने वाला आ है इन कॉलेजों पर परफॉर्मेंस और साथ ही रिपोर्ट जमा नहीं करने कारूप लगा है अब यह कॉलेज नमांकन नहीं करा सकेंगे गौर मतलब है कि राष्टिया द्यापक सिक्षा परिशद ने परफॉर्मेंस एप्रोबल रिपोर्ट भरना जरूरी कर दिया है बताते कि NCTE ने बुलाई बैठक में इस पर फैसला लिया गया है आदेश जारी कर दिया गया है कि ललित नरायन मितला विशुविद्याले ने सभी विशुविद्याले को नोटी जारी कर एफलियेशन मिले हुए सभी बीएट कॉलेज के लिस्ट मांगी थी जिसने पूछा गया था कि आपके विशुविद्याले में एफलियेशन प्राप्त कितने बीएट कॉलेज है जिससे पियार जमा हो चुका है लगबग 26 कॉलेज ने पियार नहीं भड़ा है ऐसे में सभी कॉलेज नमांकन नहीं करा सकेंगी वहीं बीएट कॉलेज में नमांकन के लिए जॉयन्ट इंट्रेंस एकजाम के लिए एक लाग एक सट हजार चात्रों ने आवेदन दिया जिसमें एक लाग शबीस हजार चात्रों ने सुल्क किरासी भड़ दी आवेदन करने की तिथी मंगलवार तक की है यानि एक पार फिर से बीएट कॉलेज को लेकर जो गाइडलाइन जारी किया है ललित नरायन जो विश्वविद्याले है उसके द्वारा ही बिहार में बीएट कराय जाते है और उसके अंतरगत जितने भी कॉलेज है उनमें 26 कॉलेज पर अब गाज गिरने वाली है सरकार का मानना है कि जो रिपोर्ट जारी किया जाता है जो रिपोर्ट भेजा जाता है इन कॉलेजों ने रिपोर्ट नहीं भेजा है और खास तोर पे बीएड में एक्जाम और जो बीएड का एडिविशन प्रकिरिया है अब सुरू होने वाला है अगर इसी स्थिती में कॉलेज ने रिपोर्ट नहीं भेजा है और जिन छात्रों ने फर्म भर दिया है उन लोगों की रिपोर्ट भी कॉलेज तक नहीं पहुची है इसको लेखते हुए सरकार ने गाइडलाइन जारी किया और इसके माध्यम से ये साफ कर दिया गया है कि 26 व बिहार के राजनी और बिहारियत से स्वरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर लिए ओ ये गो घंटी बाग उकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक ख़बर रुवा मुफ्त में मिल जाए अगर रुवा पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहता ने तो जॉइन बटन दबा दी पेटियम नंबर नोटकली 9386816700 धन्यवाद